हेलो दोस्तों मैं हूँ है मलता आज के इस वीडियो में हम वोटरमेलन को सर्व करने का बहुत ही बेस्ट तरीका देखने वाले हैं इंडियन स्टाइल में वोटरमेलन को खाने का मजा ही कुछ और होता है लेकिन इस तरीके से अगर आप इसे एक बार ट्राय करेंगे तो बहु कि हम दो बावल बनाएंगे सेंटर से कट करने के बाद में बिल्कुल सेंटर से हमें इसे कट करना है और फिर जो यह इसका बीच का रेडवाला पार्ट है इसे हम कट करके बाहर निकाल लेंगे अच्छे से हमें इस रेडवाले पार्ट को कट करके बाहर निकालना है बिल्क जो बचावा लिक्विड है इसे हम एक बावल में ट्रांसफर कर लेंगे और एक चम्मच की मदद से इसे इस तरीके से साइट से हटाते हुए पूरे वाटरमेलन को अच्छे से खाली कर देंगे जितना भी यह रेड वाला पार्ट है हमें इससे बाहर निकाल लेना है वाटरम मेलन UCES कटकर बाहर निकाले थे इनें हम छोटी चोटी टुक्ड़े में कट कर लेंगे और इसब हम बाहर किरे किरे इसंतरी के से इसंतरु जlioCK करें निकाले कर सकते हैं या फिर आप इस तरीके से बीज का जितना भी एक्स्ट्रा रस है उसे निकाल लें जो भी तरीका आप तो यह हमने सारा वोटरमेलन का रस निकाल लिया है और इसमें हम एक निम्बु का रस डाल देंगे, आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग इसमें निम्बु का रस एट कर सकते हैं और स्वात के नुशार हम इसमें चीनी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके हम इसका जूस पना के तियार कर लेंगे, आप उदिने की पत्तियां भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर नहीं डाल रही हूँ, अब हम एक ग्लास बिल्कुल थंडा दूद लेंगे, इसमें हम रोबजा डालेंगे, यह हम दूसरे वाटर बलन पंच की तियारी कर रहे हैं, रोबजा की जगे आप रोज सिरप का इस भी कर सकते हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चीनी डालने की ज़रत नहीं है, इस तरीके से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हैगा, तो सर्व करने की सारी प्रिपरेशन हमने कर ली है तो चलिए सर्व करते हैं इसे, तो सबसे पहले हमने ये जो बीज निकाल करके पीसे कट किये थे, इन्हें हम दोनों बॉल्स में डाल देंगे, आधा आधा करके हम इसमें डालेंगे, समर्स के लिए बहुत ही थंदा थंदा रिफ्रेशिंग ड्रिंक होता है ये, तो आप इ इसमें बहुत सारी आइस क्यूप्स डालेंगे, जितने आपको आइस क्यूप्स का यूज करना है, आप उतनी आइस क्यूप्स इसमें डालें, मेने हाँ पीसमें बहुत सारी आइस क्यूप्स डाली है, और अब हम इसमें जो तियार किया वाटरमेलन जूस था उसे डाल दे करेंगे इस पर मैंने थोड़ा सा कतावा काजू बादाम पिस्ता डाला है और बस आप इस टेस्टी वाटरमेलान पंच को इस्ट्रो और चमच के साथ में सर्व करें इस तरीके से अगर आप इसे एक बाद ट्राय करेंगे तो बहुत इत्यादा तेस्थी बनेगा यह और अग कि दूस तो